हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने अभी Bihar daroga Pt एग्जाम्स के लिए जो किरण पब्लिकेशन का रहमान सर का बुक आया है, उस बुक से हम लोग Practice set देख रहे हैं। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Practice set नंबर 4। इससे पहले 3 Practice set जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं, इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर जाकर टेलीग्राम में सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, और वहां जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहां इसका पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। कह रहा बुद्ध के समकालीन राजाओं को उनके राज्यों से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। देखिए प्रघोत की अगर बात कीजिएगा तो ये अवंती के साथ मैच करेगा, उदयन की अगर बात कीजिएगा तो ये वत्स के साथ मैच करेगा, प्रसेनजीत की बात कीजिएगा तो यह कौशल के साथ मैच करेगा, और अजातशत्रु की बात कीजिएगा तो यह मगध के साथ मैच करेगा। आप लोग पढ़ चुके होंगे कि भारतवर्ष जो था वो 16 महाजनपदों में बटा हुआ था, और इसकी जानकारी जो है हमें बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से मिलती है और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र से भी इस, इस जनपदों के बारे में जो है वो जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि शिक्षा के महान केंद्र विक्रमशिला महावीर, महाविहार की स्थापना जो है वो किसके द्वारा किया गया था? तो यह जो है वो धर्मपाल के द्वारा बिहार प्रांत के भागलपुर में विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो है वो 8वीं शताब्दी में की गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4 धर्मपाल ने। अच्छा, अगर इसको ध्वस्त किसने करवाया था तो बख्तियार खिलजी जो था वो विक्रमशिला विश्वविद्यालय और इसका नालंदा विश्वविद्यालय, इन दोनों को दुर्ग समझ के ध्वस्त करवा दिया था। आगे कह रहा है कि निम्न में से किस सुल्तान ने कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण करवाया था। यहाँ ये पूछ रहा है पांचवी मंजिल का निर्माण करवाया था। देखिए 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो इसका निर्माण शुरू करवाता है, और ऐबक कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो इसका सिर्फ नींव डालता है, उसके बाद इसका 4 मंजिल तक का जो निर्माण है वो करवाता है इल्तुतमिश ने। फिर उसके बाद एक ये जो कुतुब मीनार है वो क्षतिग्रस्त हो जाता है, और फिर जो इसका मरम्मत है वो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करवाया जाता है, और वही फिरोज शाह तुगलक जो है वो इसमें पांचवीं मंजिल का भी निर्माण करवाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3 फिरोज शाह तुगलक ने। ध्यान रखिएगा कुतुबुद्दीन, कुतुब मीनार का जो निर्माण है वो एक ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की स्मृति में कराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बेगाज कोई का महत्व इसलिए है कि, तो बेगाज कोई का महत्व इसलिए है कि वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें वैदिक देवी देवताओं का वर्णन मिलता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। बोगाज कोई की अगर बात कीजिएगा तो बोगाज कोई जो है वो अफगानिस्तान में स्थित एक क्षेत्र है जहाँ से सर्वप्रथम ऐतिहासिक तथ्यों की पुष्टि होती है। इस अभिलेख में इंद्र, मित्र, वरुण और नासत आदि वैदिक देवताओं के नाम जो है वो मिलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था जो है वो किसने स्थापित किया था? तो महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्थे जत्था जो है वो वासुदेव बलवंत फड़के के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, वासुदेव बलवंत फड़के। ध्यान रखिएगा, इनको आदि क्रांतिकारी भी कहा जाता है। आगे कह रहा है कि किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने काली गर्दन वाले सारस और हिम तेंदुओं को क्रमशः अपना राज्य पक्षी और पशु घोषित किया है? तो यह किया है लद्दाख ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, लद्दाख ने। आगे कह रहा है कि पानीपत का तीसरा युद्ध जो है वो लड़ा गया था। तो पानीपत का तीसरा युद्ध जो है वो मराठा एवं अहमद शाह अब्दाली के बीच लड़ा गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। और कब लड़ा गया था? सत्रह सौ इकसठ में लड़ा गया था, जिस युद्ध में मराठे जो है वो बुरी तरह से पराजित हुए थे। पानी प्रथम की तीन युद्ध हुई थी। प्रथम युद्ध जो हुआ था वो 21 अप्रैल 1526 को इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच, जिसमें बाबर विजयी हुआ। द्वितीय युद्ध जो हुआ वो पंद्रह सौ छप्पन को बाबर और हेमू के बीच हुआ था। आगे कह रहा है कि जेल में भूख हड़ताल के कारण जिस स्वतंत्रता सेनानी संग्राम सेनानी की मृत्यु हो गई थी वो कौन थे? तो उनका नाम था जतिन दास। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन, जतिन दास। जतिन दास जो है वो अपनी मांगों को पूरा करवाने के लिए भूख हड़ताल किए थे और लगभग चौंसठ दिनों के बाद वो अपने प्राण त्याग दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब? अठारह सौ पचासी में। और प्रथम अधिवेशन कहाँ? प्रथम अधिवेशन बम्बई में, और जिसकी अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी के द्वारा। ठीक है, दूसरी अधिवेशन जो हुआ वो अठारह सौ छियासी में हुआ, जिसकी अध्यक्षता जो है वो प्रथम पारसी अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी। और तृतीय जो हुआ वो अठारह सौ सतासी में हुआ मद्रास में आयोजित, जिसकी अध्यक्षता जो है वो बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा करवाया गया, जो कि कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बने। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, बदरुद्दीन तैयब जी। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन से कथन जो है वो सिक्किम के संबंध में सही है, यह पूछ रहा है। कह रहा है उन्नीस सौ पचहत्तर में यह भारत का अभिन्न अंग बन गया, ये बिल्कुल सही है। यह बात कर रहा है छत्तीसवां संविधान संशोधन जब उन्नीस सौ पचहत्तर प्रभावी होता है, प्रभावी हो साथ ही सिक्किम जो है वो भारतीय संघ का पूर्ण राज्य का दर्जा जो है वो सिक्किम को मिल जाता है। फिर आगे कह रहा है इससे वनस्पति शास्त्रियों का स्वर्ग माना जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। और इसके मुख्य निवासी जो हैं वो लेपचा लोग हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, एक दो और तीन, तीनों जो है वो बिल्कुल सही है। आगे कह रहा है भारत में रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो भारत में रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक जो है वो है केरल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, केरल। भारत में जितना रबड़ का उत्पादन होता है उसका 94% सिर्फ और सिर्फ केरल में होता है, ध्यान रखिएगा।
आगे कह रहा है कि सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य कौन है? तो सरदार सरोवर परियोजना का निर्माण जो हो रहा है वो नर्मदा नदी पर हो रहा है और इससे लाभान्वित होने वाले राज्य हैं गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Gujarat, Maharashtra, Madhya Pradesh एवं राजस्थान। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि इससे जितना बेनिफिट होगा उससे कहीं ना कहीं ज़्यादा पारिस्थितिकी तंत्र को नुकसान पहुंचेगा। इससे लगभग 80 लाख पेड़ हैं जो काटे जाएंगे। इसी के कारण इस परियोजना का विरोध भी किया जा रहा है, सरदार सरोवर परियोजना का। आगे कह रहा है कि भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा जो है वो पारिस्थितिकी उष्ण स्थल माना जाता है? तो पारिस्थितिकी उष्ण स्थल माना जाता है पश्चिमी घाट। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नागा सागर नागार्जुन सागर परियोजना जो है वो अवस्थित है। तो यह जो है वो कृष्णा नदी पर अवस्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, कृष्णा नदी पर। और इससे लाभान्वित होने वाला जो राज्य है वो है आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है वो सुमेलित नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। कलपक्कम तमिलनाडु बिल्कुल सुमेलित है। राणा प्रताप सागर मध्य प्रदेश यही सुमेलित नहीं है क्योंकि राणा प्रताप सागर जो है वो है राजस्थान में। आगे कह रहा है नरोरा उत्तर प्रदेश सुमेलित है, तारापुर महाराष्ट्र सुमेलित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। आगे कह रहा है कि संगम युग में उडयूडूर किसके लिए विख्यात था? तो यह जो है वो कपास का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, कपास के व्यापार का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। यह जो उरुडूर जो है ये एक्चुअली तमिलनाडु के पूर्वी समुद्र तट पर स्थित एक बंदरगाह था। नेक्स्ट कह रहा है कि Ramagundam super thermal power station जो है वो अवस्थित है। तो Ramagundam super thermal power station जो है वो आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, आंध्र प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सेतु समुद्रम परियोजना जो है वो जोड़ती है। तो सेतु समुद्रम परियोजना जो है वो मन्नार की खाड़ी को पाक की खाड़ी से जोड़ती है। ऐसे कि सेतु समुद्र परियोजना जो है वो उसके अंतर्गत बंगाल की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी के बीच एक सौ सड़सठ किलोमीटर के समुद्री मार्ग के पोतों को परिचालन योग्य जो है वो बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विषुव एक स्थिति है जिसमें रात्रि एवं दिन का काल जो है वो बराबर होता है, यह होता है। तो देखिए 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य जो है वो विषुवत रेखा पर चमकता है, अतः इस दिन विश्व के विभिन्न भागों में दिन एवं रात की अवधि जो है वो बराबर होती है और इसी स्थिति को विषुव कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, इक्कीस मार्च एवं तेईस सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सूर्य की परिक्रमा में कौन सा ग्रह जो है वो सर्वाधिक समय लेता है? तो सूर्य की परिक्रमा में सबसे अधिक समय कौन लेता है? वरुण। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, वरुण। वरुण की खोज किसके द्वारा किया गया था? वरुण की खोज जो है वो जोहान गाले के द्वारा की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बृहत ज्वार भाटा जो है वो आता है। तो बृहत ज्वार भाटा जो है जब सूर्य जो है वो पृथ्वी तक, जब सूर्य पृथ्वी तथा चंद्रमा जो है वो एक सीधी रेखा में होते हैं तो बृहत ज्वार भाटा आता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question कह रहा है कि जस्टिन ट्रूडो किस देश के प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने हाल ही में उस देश के 2021 के संसदीय चुनावों का तीसरा कार्यकाल जीता है। तो जस्टिन ट्रूडो कहाँ के हैं? कनाडा के प्रधानमंत्री। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कनाडा के प्रधानमंत्री। आगे कह रहा है एशिया और उत्तरी अमेरिका को जो जल डब्ल्यू मध्य अलग करता है वो कौन है? तो एशिया और उत्तरी अमेरिका को जो जल डब्ल्यू मध्य अलग करता है वो है बेरिंग जल डब्ल्यू मध्य। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, बेरिंग जल डब्ल्यू मध्य। बेरिंग जल डब्ल्यू मध्य जो है वो रूस एवं अमेरिका के अलास्का प्रांत के मध्य में है। वहीं अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो पाक जल डमरू मध्य की बात कीजिएगा तो यह मन्नार एवं बंगाल की खाड़ी को आपस में जोड़ता है। जिब्राल्टर जल समरूह मध्य की बात कीजिएगा तो यह भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर के बीच है और स्पेन और मोरक्को को जोड़ता है। और मलक्का जलडमरू मध्य की बात कीजिएगा तो यह अंडमान सागर और दक्षिण चीन सागर को जोड़ता है और यह जो है वो इंडोनेशिया और मलेशिया के बीच है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ठंड के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी के गुटकों को प्रातःकाल में छुए तो लोहे का गुटका जो है वो ठंडा लगता है, क्योंकि क्योंकि लकड़ी की तुलना में लोहा जो है वो उष्मा का अच्छा चालक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number two. Next question कह रहा है कि 100 वाट का बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे तक जले तो बिजली का खर्च जो है वो कितना होगा? तो बिजली खर्च निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इंटू में घंटा और अपॉन में 1000। तो यहाँ कर दीजिए तो यहाँ से आंसर आ जाएगा आपका एक इकाई। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। आगे कह रहा है कि भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना हुई थी। तो भारत में अंग्रेजों के समय जो जनगणना हुई थी प्रथम वो हुआ था लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। कब? अठारह सौ बहत्तर में भारत की पहली जनगणना जो है वो करवाई गई थी। लेकिन एक क्वेश्चन और आपसे पूछ दिया जाता है कि नियमित जनगणना या विधिवत जनगणना कब हुआ था? तो वो हुआ था अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। तो ये दोनों ध्यान रखिएगा। आगे कह रहा है कि यदि किसी ऐनक के लेंस का पावर जो है वो प्लस टू डायोप्टर है तो इसके फोकस की दूरी क्या होगी? देखिए पावर जो है वो प्लस टू डायोप्टर जो है वो दिया हुआ है, तो फोकस दूरी इक्वल टू हम लोग क्या करते हैं, हंड्रेड अपॉन में डी करते हैं। तो डी के जगह प्लस टू रखिए, मतलब हंड्रेड अपॉन में प्लस टू, तो कैंसिल आउट कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा पचास सेंटीमीटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, पचास सेंटीमीटर। आगे कह रहा है कि अठारह सौ अठहत्तर का जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था उसको किसने रद्द किया था? तो रद्द किसने किया था? अठारह सौ लॉर्ड रिपन के द्वारा किया गया था। और कब किया गया था? अठारह सौ बेरासी में किया गया था। देखिए लगाया गया था लिटन के द्वारा और हटाया गया था रिपन के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी अपराध के अभियुक्त को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह बनने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। भारतीय संविधान के जिस अनुच्छेद में यह प्रावधान है वो कौन सा अनुच्छेद है? तो वो है अनुच्छेद 20। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 20। अनुच्छेद 21 में क्या है? अनुच्छेद 21 में है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। अनुच्छेद 22 की बात कीजिएगा तो इसमें निरोध एवं गिरफ्तारी से संरक्षण है दिए गए हैं। और अनुच्छेद चौदह चौहत्तर तो आप लोगों को पता ही होगा कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद का उल्लेख इसमें किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मूल अधिकारों की सूची से संपत्ति का अधिकार जो है वो निकाला गया। तो संपत्ति का अधिकार जो है वो निकाला गया चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। इसी के दौरान संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर अनुच्छेद 300 ए के तहत जोड़ा गया, जो कि अब एक कानूनी अधिकार है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। आगे कह रहा है कि भारतीय संविधान में अन्य देशों के संविधानों से कुछ विशेषताओं को लिया गया है जिस देश का राज्य के नीति निदेशक तत्व के निर्माण में योगदान है। तो राज्य का नीति निदेशक तत्व कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, आयरलैंड के संविधान से। देखिए आयरलैंड के संविधान से याद रखिएगा राज्य के नीति निदेशक तत्व और राष्ट्रपति के निर्वाचन पद्धति और राज्यसभा के लिए सदस्यों की नामांकन की व्यवस्था, यह सब जो है वो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। और ऑप्शंस की बात कीजिएगा तो फ्रांस की बात करते हैं तो फ्रांस के संविधान से गणतांत्रिक और प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुता के आदर्श जो है वो लिए गए हैं फ्रांस से। जापान की बात कीजिएगा तो जापान से लिया गया है सम, की विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। और संयुक्त राज्य अमेरिका की बात कीजिएगा तो मूल अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायिक पुनर्वलोकन, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाया जाना, राष्ट्रपति पर महाभियोग, ये सब जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संसद के दोनों सदनों की प्रथम संयुक्त बैठक कब हुई थी? तो प्रथम संयुक्त बैठक जो हुई थी वो हुआ था किसमें? दहेज प्रतिषेध विधेयक जो 1960 था उसके संबंध में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, दहेज अनुमूलन विधेयक के संबंध में। ध्यान रखिएगा 1950 से लेकर अब तक दोनों सदनों की संयुक्त बैठक तीन बार बुलाया गया है। पहले बार दहेज प्रतिषेध विधेयक 1960 में, फिर दूसरे बार बैंक सेवा आयोग विधेयक 1977 में और तीसरे बार आतंकवाद निवारण निवारण विधेयक 2000 में। आगे कह रहा है राज्य की संचित निधि का संचालन किया जाता है। तो राज्य की संचित निधि का संचालन जो है वो केंद्र में जैसे देखिए, केंद्र में जैसे संचित निधि होती है उसी तरह से राज्य की भी संचित निधि होती है। और संचित निधि में से किसी भी धन को संसद के अनुमोदन के बिना व्यय करने का अधिकार नहीं है और राज्य में विधानमंडल जो है वो इस प्रकार की व्यय की अनुमति देता है। तो यहाँ ऑप्शंस में कोई नहीं है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, उपयुक्त में से कोई नहीं।
आगे कह रहा है कि प्रथम स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, तो प्रथम स्पीकर कौन थे भारत के? जी बी मावलंकर, और इन्हीं के विरुद्ध निम्न सदन में पहली बार अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। लेकिन यह प्रस्ताव जो है वो फिर पारित नहीं हो सका था, लेकिन लाया गया था इन्हीं के विरुद्ध। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number two, G B Mavalankar. आगे कह रहा है कि केंद्र सरकार के बजट के चालू खाते में व्यय की सबसे बड़ी मद क्या है? तो व्यय की सबसे बड़ी मद है ब्याज भुगतान। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, ब्याज भुगतान। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार जो है वो किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो फ्री हिंदुस्तान अखबार जो है वो तारकनाथ दास के द्वारा शुरू किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, तारकनाथ दास के द्वारा शुरू किया गया था। यह जो फ्री हिंदुस्तान था वो एक राष्ट्रवादी अखबार था। फिर कह रहा है कि आंतरिक दलीय लोकतंत्र का उपयोग जो है वो होता है। तो आंतरिक दलीय लोकतंत्र का उपयोग जो है वो होता है दल के आंतरिक चुनाव जो दल के पदाधिकारियों के चयन हेतु समय समय पर हो। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आगे कह रहा है भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता है कृषि की प्रधानता, हाँ है। उद्योग की प्रधानता नहीं है भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता। न्यून प्रति व्यक्ति है ये भी है, और बृहद बेरोजगारी तो खैर वो चरम सीमा पे है ही, तो ये भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, एक, तीन और चार, दो उद्योग की प्रधानता जो है वो नहीं है। आगे कह रहा है कि मुद्रास्फीति की दर किस सूचकांक पर आधारित होती है? तो मुद्रास्फीति की जो दर है वो थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित होती है। यह जो है वो मुद्रा की क्रय शक्ति में थोक स्तर पर होने वाली परिवर्तनों की माप का निर्धारण करती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, थोक मूल्य सूचकांक। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानवीय विकास सूचकांक का तत्व नहीं है? तो देखिए मानवीय विकास सूचकांक जो है वो मानव विकास रिपोर्ट जो प्रकाशित करता है वो किसके द्वारा? यूएनडीपी के द्वारा सबसे पहले 1990 में किया गया था। और सूचकांक का प्रतिपादन किनको माना जाता है? वो एक अर्थशास्त्री हैं जिनका नाम है महबूब हक, उनके द्वारा किया गया था, ध्यान रखिएगा। यहाँ लेकिन आपसे पूछ रहा है कि मानवीय विकास सूचकांक का तत्व कौन नहीं है? तो जन्म के समय जीवन प्रत्याशता ये है, शिशु मृत्यु दर नहीं है, वयस्क साक्षरता दर है और गरीबी रेखा के नीचे रहने वालों की संख्या भी है। तो यहाँ पूछ रहा नहीं है तो आपका सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। आगे कह रहा है कि गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? तो गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण था प्रथम महायुद्ध शुरू। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, प्रथम महायुद्ध शुरू। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा असत्य है, यह पूछ रहा है। कह रहा है जल में अधिक विलय होता है, यही गलत है, यही असत्य है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए जो शुष्क बुझे हुए चूने होते हैं सी ए ओ एच का होल टू, उसको 40 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करके उसके ऊपर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर विरंजक चूर्ण जो है वो प्राप्त होता है। हल्के पीले रंग का चूर्ण है, यह सही है। ऑक्सीकारक है, यह भी सही है। तनु अम्ल की प्रक्रिया से क्लोरीन निष्कासित करता है, यह भी सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक।
आगे कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ ने भारत के विशेष आहरण अधिकार आवंटन को बढ़ाकर 17.86 अरब डॉलर कर दिया है। निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा जो है वो एसडीआर बास्केट में शामिल नहीं है? यूएस डॉलर शामिल है, यूरो शामिल है, भारतीय रुपया ही शामिल नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, भारतीय रुपया जो है वो शामिल नहीं है। देखिए एसडीआर की अगर बात कीजिएगा तो इसमें अमेरिकी डॉलर, यूरो, जापानी येन, पाउंड स्टर्लिंग और चीनी की जो है, चीनी की जो करेंसी है चाइना की, रॉनमिन भी, ये सब जो है वो शामिल है, लेकिन भारतीय रुपया जो है वो शामिल नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। आगे कह रहा है भारतीय संविधान को अपनाया गया था, तो भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, संविधान सभा के द्वारा। आगे कह रहा है कि भारत में लैंगिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना जो है वो आरंभ होती है। तो संविधान की प्रस्तावना जो है वो किससे आरंभ होती है? हम भारत के लोगों से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, हम भारत के लोग शब्दों से। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इंडियन अनरेस्ट के लेखक कौन थे? इंडियन अनरेस्ट के लेखक थे वैलेंटाइन सिरोल। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number four, Valentine Chirol. Valentine Chirol से एक चीज याद रखिएगा, इन्होंने ही बाल गंगाधर तिलक को क्या कहा था? भारत में अशांति का जन्मदाता कहा था। इसीलिए फिर तिलक जो है वो इन पर मानहानि का मुकदमा भी किए थे, इंग्लैंड गए थे लेकिन हार गए थे। आगे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो सही नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। कह रहा है कि विकास का सिद्धांत प्रतिपादित किया था चार्ल्स डार्विन ने, बिल्कुल सुमेलित है। किसी परमाणु के नाभिक का टूटना संलयन कहलाता है, ये गलत है, क्योंकि नाभिकीय संलयन अभिक्रिया में दो हल्के नाभिक आपस में मिलकर एक बड़ा नाभिक बनाते हैं। क्लियर है, तो ये गलत है। फिर कह रहा है ठोस आइस, ड्राई आइस जो है वो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है, ये बिल्कुल सही है। और टेलीफोन का आविष्कार जो है वो ग्राहम बेल ने किया था, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। आगे कह रहा है कि बादल आच्छादित रातें जो हैं वो स्वच्छ आकाश वाली रातों से अधिक गर्म होती है, क्योंकि क्योंकि बादल पृथ्वी तथा हवा से ऊष्मा का विकिरण रोकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए बादल आच्छादित रातें जो हैं वो स्वच्छ आकाश वाली रातों की अपेक्षा में अधिक गर्म होती है, क्योंकि बादल जो है वो पृथ्वी तथा हवा से ऊष्मा का विकिरण रोकता है और सूर्य द्वारा उत्सर्जित ऊष्मा को पृथ्वी अवशोषित करती है तथा रात में पृथ्वी से विकिरण के द्वारा ऊष्मा जो है वो उत्सर्जित होती है, इसी के कारण। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 49। कह रहा है कि एक सुई जो है वो पानी में डूब जाती है जबकि लोहे से बना जहाज जो है वो पानी पर तैरता है, क्यों? इसका रीजन क्या है? इसका रीजन यही है कि सुई का जो अपेक्षित घनत्व है उसके द्वारा हटाए हुए पानी के अपेक्षित घनत्व से अधिक होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर।
आगे कह रहा है कि डॉक्टर, कलाकार एवं मूर्तिकार जो है वो कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करते हैं, जिसका लोकप्रिय नाम क्या है? तो इसका लोकप्रिय नाम क्या है? इस कैल्शियम, हाँ कह रहा है कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करते हैं, तो इसका लोकप्रिय नाम क्या है? तो इसका लोकप्रिय नाम है प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा पेरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कांच के निर्माण में जो कच्चा माल प्रयोग होता है वो है, तो कांच के निर्माण में जो कच्चा माल प्रयोग होता है वो है रेत, सोडा और क्वार्ट्ज। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number three. Next question कह रहा है कि सर्व प्राचीन शैल समूह की आयु जो है वो आकी जाती है, तो यह जो है वो यूरेनियम लैड विधि से आकी जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number four. Next question कह रहा है कि सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है, तो सौर विकिरण की जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है वो है जल चक्र में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, जल चक्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मनुष्य के अंगों में कौन सा एक हानिकारक विकिरणों में सबसे कम जो है वो संज्ञा अंग है? तो देखिए मनुष्य के समस्त अंगों में हानिकारक विकिरणों से जो सबसे कम संग अंग है वो है मस्तिष्क, और सबसे ज़्यादा प्रभावित अंग होता है वो है आंख। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। सबसे कम पूछेगा तो मस्तिष्क और सबसे ज़्यादा पूछेगा तो आंख। फिर कह रहा है हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य शरीर का सीधा प्रभावित होने वाला अंग कौन है? तो देखिए हेपेटाइटिस रोग जो है वो मनुष्य के लीवर को प्रभावित करता है। इस रोग में यकृत में जो उत्पन्न होने वाला पीत वर्णक है उसको यकृत पूरी तरह से अपचय नहीं कर पाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यकृत लीवर। याद रखिएगा हेपेटाइटिस जो है इसके विषाणु जो है वो छह प्रकार के होते हैं, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D और ई। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गति प्रेरक पेस मेकर का क्या कार्य होता है? तो पेस मेकर का कार्य होता है ये हृदय स्पंदन को नियमित करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number two. Next question कह रहा है कि थाइमीन है, तो थाइमीन क्या है? थाइमीन है विटामिन बी वन को का केमिकल नेम है थाइमीन। विटामिन सी की बात कीजिएगा तो विटामिन सी का है ascorbic acid. Vitamin B two की बात कीजिएगा तो यह है राइबोफ्लेविन, और विटामिन बी सिक्स की बात कीजिएगा तो यह है पायरिडॉक्सिन। आगे कह रहा है सूची एक और सूची दो को सुमेलित करने के लिए कह रहा है। कार्डियोलॉजिस्ट की अगर बात कीजिएगा तो यह किसके साथ मैच करेगा? हृदय के साथ। नेफ्रोलॉजिस्ट की बात कीजिएगा तो ये गुर्दा के साथ। यूरोलॉजिस्ट की बात कीजिएगा तो मूत्र नलिका के साथ, और ऑकुलिस्ट की बात कीजिएगा तो ये आंख के साथ जो है वो मैच करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है डॉक्टर फिरदौसी कादरी ने रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 जीता है, वो किस रूप में विख्यात हैं? तो डॉक्टर फिरदौसी कादरी जो हैं वो बांग्लादेश के वैक्सीन वैज्ञानिक हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, वैक्सीन वैज्ञानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारे शरीर की लघुत्तम हड्डी जो है वो पाई जाती है। तो हमारे शरीर की में जो सबसे छोटी अस्थि होती है वो कहाँ? स्टेपिज कान में, और सर्वाधिक बड़ी जो अस्थि होती है वो फीमर जांघ में पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कान में।
आगे कह रहा है भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकार का वर्णन किया गया है। तो भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकार का वर्णन भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस और अमेरिका के संविधान से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, संविधान के अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक। आगे कह रहा है कंप्यूटर व्यवस्था जो जोड़ती है तथा विभिन्न देशों से सूचना संकलित कर सैटेलाइट द्वारा विश्व में पहुंचाती है। यह बात कर रहा है निकनेट की। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। निकनेट जो है वो विश्व का सबसे बड़ा उपग्रह आधारित कंप्यूटर संचार नेटवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्न विषयों में से कौन जो है वो रोबोट से संबंधित है। तो काइनेमेटिक्स का संबंध जो है वो रोबोटिक्स से है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, काइनेमेटिक्स। आगे कह रहा है कि पंचायती राज विषय है। तो पंचायती राज की अगर बात कीजिएगा तो यह राज्य की सूची का विषय है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, राज्य सूची का विषय है। आगे कह रहा है बिहार के किस क्रिकेटर को हाल ही में माधवराव सिंधिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो यह आ, किया गया है आशुतोष अमन को, और उनको यह सम्मान जो है वो रणजी ट्रॉफी 2018-19 में सबसे अधिक विकेट लेने के लिए दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, आशुतोष अमन को। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद जो है वो राज्य की सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है। तो यह देता है अनुच्छेद 40, जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, अनुच्छेद चालीस। आगे कह रहा है बिहार का न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन है। देखिए बिहार का सबसे न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला जो है वो है मुंगेर, ठीक है। और बिहार का लिंगानुपात कितना है अगर ओवरऑल पूछा जाए तो बिहार का लिंगानुपात है 918, जिसमें न्यूनतम लिंगानुपात, सबसे न्यूनतम जो लिंगानुपात वाला जो जिला है वो है मुंगेर, और सबसे सर्वाधिक लिंगानुपात वाला अगर जिला आपसे पूछ ले तो वो है गोपालगंज। और पूरे इंडिया का लिंगानुपात पूछ ले तब 943। आगे कह रहा है बिहार का सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। तो बिहार का सर्वाधिक जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है वो है उत्तरी क्षेत्र। देखिए उत्तरी बिहार का जो मैदानी भाग है वो बाढ़ के दृष्टिकोण से सबसे ज़्यादा असुरक्षित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन, उत्तरी क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तेऊर नहर जो है वो स्थित है। तो तेऊर नहर जो है वो गंडक नदी पर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक, गंडक नदी पे। देखिए गंडक नदी पे तेऊर नहर एक याद रखिएगा, एक याद रखिएगा त्रिवेणी नहर और एक याद रखिएगा तिरहुत नहर। ये सब जो नहर है वो गंडक नदी पर ही स्थित है। आगे कह रहा है विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी श्रीलंका की, जिनका नाम था श्री मानो भंडारनायके। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। और अगर भारत की पूछ दिया जाए तो भारत की थी इंदिरा गांधी।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि केंद्र ने निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों के बीच एक केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थापित करने का प्रस्ताव को आगे बढ़ाया है। तो यह लद्दाख में, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू लद्दाख में। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र श्रीहरिकोटा जो है वो स्थित है। तो श्रीहरिकोटा जो है वो आंध्र प्रदेश में स्थित है, जो कि इसरो का एक मुख्य प्रक्षेपण केंद्र है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए आंध्र प्रदेश में। आगे कह रहा है वित्त वर्ष 2015-20 2022 में कितनी वृद्धि दर्ज करने का अनुमान है? तो यह जो है वो कितने वृद्धि दर्ज करने का अनुमान है? यह है ग्यारह प्रतिशत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर, देखिए आर्थिक सर्वेक्षण जो 2020-21 के अनुसार भारत की जो वास्तविक जीडीपी है वो वित्त वर्ष 2021-22 में ग्यारह प्रतिशत की वृद्धि करने की उम्मीद है। आगे कह रहा है सूची एक और सूची दो को मैच करने के लिए कह रहा है। पोषण का राष्ट्रीय संस्थान की अगर बात करते हैं तो पोषण का राष्ट्रीय संस्थान जो है वो हैदराबाद के साथ मैच करेगा। वही अगर हम बात करते हैं भारत के, भारत का वन्य जीव संस्थान, तो भारत का वन्य जीव संस्थान जो है वो देहरादून के साथ मैच करेगा। आयुर्वेद का राष्ट्रीय संस्थान जो है वो जयपुर के साथ मैच करेगा और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी जो है वो पुणे के साथ मैच करेगा। आगे कह रहा है कि पीएम मोदी का यह 2021 का स्वतंत्रता दिवस का संबोधन कौन सा लगातार स्वतंत्रता दिवस का संबोधन है? तो यह जो है वो प्रधानमंत्री मोदी जो है वो इस बार आठवीं बार राष्ट्र को संबोधित किए हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो, आठवीं बार। प्रधानमंत्री ने कहा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और अब सबका प्रयास हमारे हर लक्ष्य की प्राप्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में यूएसए ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो यूएसए जो है वो पहले नंबर पर था 113 मेडल के साथ, जिसमें स्वर्ण पदक कितना था 39, सिल्वर था 41 और ब्रॉन्ज था 43। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा, यहाँ सिल्वर आपसे, सॉरी गोल्ड आपसे पूछ रहा है, तो आपका आंसर जो होगा वो कितना होगा, गोल्ड 39, तो यानी ऑप्शन नंबर टू जो है वो आपका सही आंसर होगा। अगर इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया मेडल टैली में 48वें स्थान पर था, जिसमें भारत जो है वो सात मेडल जीता है। पहला ये मतलब गोल्ड जीता है, एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज। आगे कह रहा है मंगोलिया के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार the order of polar star से किसे सम्मानित किया गया है? तो the order of polar star से सम्मानित किया गया आर के संभरवाल को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number two Shri R K Sambharwal को। और इनको मंगोलिया में पहली बार तेल रिफाइनरी की स्थापना में उनके उत्कृष्ट योगदान के सम्मान में मंगोलिया के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार the order of the polar star से सम्मानित किया गया है। ऑर्डर ऑफ पोलर स्टार जो है वो सबसे वांछनीय और प्रतिष्ठित राज पुरस्कार है, जो अत्यधिक मूल्यवान एवं प्रतिष्ठित है और उन व्यक्तियों को सम्मानित करता है जिन्होंने अपने उत्कृष्ट परिश्रम से के माध्यम से मंगोलिया की समृद्धि में अमूल्य योगदान दिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कारकों में कौन जो है वो भारतीय समाज में तीव्र सामाजिक परिवर्तन के लिए उत्तरदायी है? तो ये है कौन कौन? आधुनिक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, हाँ है, सामाजिक नियोजन भी है, जनसंख्या वृद्धि नहीं है, भौतिक समृद्धता भी नहीं है। तो पहला और दूसरा है, तीसरा और चौथा जो है वो नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, पहला और दूसरा जो है वो है। आगे कह रहा है नीचे दिए गए कूट की सहायता से निम्न पुस्तकों और उनके लेखकों को सुमेलित कीजिए। व्हाइट टाइगर की अगर बात कीजिएगा तो अरविंद अडिगा के साथ मैच करेगा। The three mistakes of my life की अगर बात कीजिएगा तो यह चेतन भगत की बहुत फेमस पुस्तक है। The audacity of hope की बात कीजिएगा तो यह बराक ओबामा की पुस्तक है। और सिक्स एस्पेक्ट्स की बात कीजिएगा तो यह जो है वो विकास स्वरूप की पुस्तक है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पिनाका रॉकेट सिस्टम का उन्नत रेंज संस्करण कितनी दूरी तक लक्ष्य को भेज सकता है? तो पिनाका रॉकेट सिस्टम जो है वो डीआरडीओ के द्वारा उड़ीसा के तट पर इसका चांदीपुर में इसका विकसित किया गया था और इसका सफल परीक्षण भी वहीं किया गया चांदीपुर में। और यह जो है वो 45 किलोमीटर तक की दूरी पर लक्ष्य को निशाना बना सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, 45 किलोमीटर। फिर कह रहा है आजकल का कैलेंडर जो है वो आधारित है, तो वर्तमान में जो कैलेंडर है वो ग्रेगोरियन कैलेंडर पर आधारित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number two. Next question कह रहा है तीरंदाज दीपिका कुमारी ने विश्व चैंपियनशिप की व्यक्तिगत महिला प्रतिस्पर्धा के फाइनल में रूस की इलीना ओसोपोवा को छः शून्य से पराजित करके कौन सा पदक जीती हैं? तो वह जो है वो स्वर्ण पदक जीती हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2021 का विषय क्या है? तो सातवां योग दिवस मनाया कब जाता है? 21 जून को मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का विचार जो है वो 2014 में संयुक्त राष्ट्र महासभा में नरेंद्र मोदी के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। 2021 का जो मुख्य विषय है वो है योगा फॉर वेलनेस। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number two, yoga for wellness. Next question कह रहा है कि किस राज्य के द्वारा आर्थिक सलाहकार परिषद इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल की स्थापना किया जाएगा? तो देखिए यह जो है वो तमिलनाडु की अर्थव्यवस्था में सुधार लाने और मजबूती प्रदान करने के लिए किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन, तमिलनाडु। इस परिषद में भारतीय रिजर्व बैंक के जो पूर्व गवर्नर हैं रघुराम राजन, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित एक प्रोफेसर हैं एस्थर डुफ्ले, ये सब ऐसे ऐसे विशेषज्ञों को इसमें शामिल किया गया है। आगे कह रहा हाल ही में किस राज्य ने कृषि विविधीकरण योजना एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन स्कीम जो है वो लॉन्च किया है? तो यह किसने किया है? यह किया है गुजरात सरकार ने। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, गुजरात सरकार के द्वारा यह राज्य के आदिवासी क्षेत्रों में कृषि को टिकाऊ और लाभदायक बनाने के उद्देश्य से यह जो है वो शुरू किया गया है।
आगे कह रहा है Institute for Economic and Peace Sydney के द्वारा जारी ग्लोबल पीस इंडेक्स 2021 के पंद्रहवें संस्करण में किस देश को दुनिया का सबसे कम शांतिपूर्ण देश घोषित किया गया है? तो देखिए यह जो जारी किया गया है उसमें भारत का रैंकिंग सबसे पहले याद रखिए, भारत का रैंकिंग है एक सौ पैंतीसवां सबसे, और आइसलैंड जो है उसका है पहला, और अफगानिस्तान जो है वो लगातार चौथे बार नीचे से टॉप किया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू अफगानिस्तान। आगे कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय अंडरस्टैंडिंग के लिए नेहरू पुरस्कार जो है वो सर्वप्रथम दिया गया है। तो नेहरू पुरस्कार जो है वो सर्वप्रथम यू थॉट को दिया गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number three. Next question कह रहा है मदर टेरेसा के संबंध में कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है, यह पूछा जा रहा है आपसे। इन उनका जन्म जो है वो अल्बानिया में हुआ था, यह बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है वो अठारह वर्ष की उम्र में ही नन बन गई थी, यह भी बिल्कुल सही है। कह रहा है मृत्यु के समय वो भारतीय नागरिक नहीं थी, ये गलत है, क्योंकि देखिए भारत जब मदर टेरेसा आई हैं उसके बाद आजीवन वो भारतीय नागरिक ही बन के रह गई हैं। उन्हें उन्नीस सौ अस्सी में भारत रत्न भी दिया गया है, ये भी याद रखिएगा। फिर कह रहा है एक समय में वो कलकत्ता में शिक्षक थी, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ तीसरा बस गलत है, तो आपका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आगे कह रहा है यह विचार कि भविष्य में भारतीय नियोजन में वस्तुओं से अधिक ध्यान व्यक्तियों को देना चाहिए व्यक्त किया गया था, तो यह जो है वो अमर्त्य सेन के द्वारा व्यक्त किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Amartya Sen. Amartya Sen को उन्नीस सौ अंठानवे में प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन द्वारा जारी विश्व निवेश रिपोर्ट 2021 के अनुसार प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्तकर्ता के रूप में भारत की स्थिति क्या है? इसमें भारत की स्थिति है पांचवी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी पांचवी। एफडीआई के दृष्टि से शीर्ष स्थान है चीन का और उसके बाद हांगकांग का। कह रहा है भारतीय प्रेस काउंसिल एक है, तो भारतीय प्रेस काउंसिल एक अर्ध न्यायिक वैधानिक संस्था है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number two. Next question कह रहा है कि Hurun research and EdelGive foundation के द्वारा तैयार की गई एक रिपोर्ट के अनुसार पिछले सौ वर्षों में दुनिया के सबसे बड़े परोपकारी व्यक्तियों के रूप में कौन उभरा है? तो उनका नाम है जमशेद जी टाटा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक Jamsetji Tata. Next question कह रहा है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है वो अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए अट्ठाईस फरवरी को। आठ मार्च की बात करते हैं तो आठ मार्च से याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। पंद्रह मार्च को बात करते हैं तो पंद्रह मार्च को अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है वो मनाया जाता है। आगे कह रहा है कि कहा जाता है कि शतरंज खेल का उद्भव जो है वो हुआ था, तो शतरंज खेल का उद्भव जो है वो भारत में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर भारत में।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि उस पत्रकार का नाम बताइए जिसे 2021 के फुकुओका पुरस्कार के तीन प्राप्तकर्ताओं में से एक के रूप में चुना गया है। यह बात कर रहा है पी साईनाथ की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number three P Sainath. Fukuoka पुरस्कार जो है वो प्रतिवर्ष एशियाई संस्कृति को बढ़ावा देने और जागरूकता बढ़ाने हेतु विशिष्ट लोगों को दिया जाता है। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप पीडीएफ के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं या पढ़ेगा इंडिया, और वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ इसका पीडीएफ जो है वो आंसर के साथ आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया गया है। Thanks for watching.